थंडी में पहाडों में खूम रहे थे, सुनेरे मंदिर में लंगल खा रहे थे, पत्थर की कलाकारिया देख रहे थे, नए साल के लिए यादे जोड रहे थे, नाजगा के नए साल की शुरुवात कर रहे थे, क्या अब पता था किसको, कॉलेज में लेक्चर कम और बंग ज्यादा कर रहे थे, क्योंकि ये कॉलेज का आखरी पल था, छोटे बच्चों की तरह छुपन-चुपाई खेल रहे थे, अलग खेल की प्रैक्टिस कर रहे थे, बार-बार कभीर कोज चला रहे थे, प्लानिंग के साथ खेलने की तैयारी कर रहे थे, मैं से रैंप वाक सीख रहे थे, हमेशा लेट आरते थे, दांस नहीं आता, फिर भी पीचे छुण में नाच देते, क्या पताता किसको, पढ़ाई तु की नहीं, पहली यूनिटेस दी नहीं, फिर भी दोस्तों के साथ चिल मार रहे थे, क्यूंकि ये आखरी पल्चो था कॉलेज का, अच्छा समय चल रहा था प्रोजेक का, ना कोई टेंशन था, और ना कोई प्रोजेक करने का इरादा, क्या पता था किसको, सब एक साथ रह रहे थे, ना कोई जूनिय था, और ना कोई सीनियर, कुछ इरिटेटिंग लोग भी थे, लेकिन छोटा भाई समझ कर इग्नोर कर लेते थे, सब मस्ती मजाग और धेड़ सारी महनत, रोलिंग ट्रॉफी के लिए कर रहे थे, क्या पता था किसको, रंगों की मस्ती की ही नए कि सब बंद हो गया, आज मिलेंगे, कल मिलेंगे, कहते कहते पूरी कर में, घर में बैठे निकल गई, और अचनक से जूनियर लास्ट येर में आगे है, वो दुख की बात समा ही रहे थे, कि एक्जाम की तैयारी के बिना पास हो गए, हाँ, हम सब इंजिनियर तो बन गए, पर अब वो आखरी वाला स्कैम रहे गया, OLT वाला अटैक पूरा इस्तमाल ही नहीं किया, यादे बहुत से मिटी हैं, पर हमेशा याद रहेगा, कि OLT ठीक से हुआ ही नहीं, अच्छा हुआ अटेंडेंस का लोड ने लिया, चानते, सब इंजॉई तो किया, पर हमेशा दिल में ये जरूर रहेगा, कि कुछ तो, कुछ तो छूट गया, क्या पता था किसको, अब तो मुंबै भी बारिश में भीग गई, कब होगी ये मुलाकाते, अपने जिगरों से कब मिलेंगे फिर से, क्या पता था किसको,